नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल में भारती मैला बाडी बिल्डर जिन से विदेशी भी घबरा रहे हैं बाडी बिल्डिंग को आम तवर पे पुर्थो का ही खेल समझा जाता है वे भी बिसेशकर भारत में जहां मैलाएं के लिए बाडी बिल्डिंग जैसा खेल ही स्वविकार नहीं है लेकिन इनके वाजुद बाडी बिल्डिंग भारत में तेजी से बढ़ते हुए खेलों में से एक है इसी के साथ मैलाएं भी बार्डी विल्डिंग में अपना एक अलग मुकाम बना रही है अभी मैलाओं का एक छोटा सा तपका ही है जो इस खेल में कुछ बदलाव लाने की कोशिस कर रहा है भारती माईलाय समाज जनक नाम कमा कर अभी तक समाज में चल रहे कुछ नियम को तोड़ कर काम्याब रही हैं इन female bodybuilder ने भारत में ही नहीं बलकि वीदेशों में अपना प्रतिभा का लोहाब मुकाम बना लिया है आएए भारत की female bodybuilder के बारे में जानते हैं तो चलिए इनके बारे में पुरा डिट्रेल से जा लेते हैं लेकिन दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले आतो छोटी सी रिक्वेश्ट वीडियो को लाइक कर देना, सेयर कर देना, आप चैनल को सब्सक्राइब कर देना क्योंकि आगे भी नई है और कमाल कमाल की वीडियो मिलने वाली है नमबर एक सुरूता राठोर सुरूता राठोर भारत की पहली एक ऐसी महिला हैं जिनोंने उजवेकिस्तान में हुई 49 एसी आई चैंपियन में सिल्वर मेडल जीता है सुरूता राठोर एक भारती बार्डी बिल्डर माडल भी है यह एक ऐसी पहली महिला है जिनोंने भारत की तरफ से वर्ल्ड चैंपियन में मेडल जीता था इसके अलामा यह फिटनेस फिजिक्स 2014 में मेडल रह चुकी है और 2014 में मिस एसिया भी बन चुकी है नमबर दो यस्मिन मानक 37 वर्षी यस्मिन मानक अभी हाल ही में मिस इंडिया कमपटीशन में विमीन फिटनेस में गोल्ड मेडल जीत चुकी है इसी प्रत्योगता में इन्होंने विमीन फिटनेस भी गोल्ड मेडल जीता था नमबर तीन मुमटा देवी यूमनाम 35 वर्षी मुमटा देवी यूमनाम भारत की एक पहली ऐसी महिला है जिन्नोंने बहुत दिनों तक अकेले ऐसी महिला थी जिन्नोंने किसी नेजलन्ड कमपटिशन में मेडल जीता था नमबर 2011 में अपने पती का सायोग से मुमटा देवी अपने ट्रेनिंग को सिरियसली लेना शुरू कर दिया और अंतर राश्टी कमपटिशन में भारत का नाम उचा कर दिया नमबर चार दिव का चगरे यदि आप सोचते हैं कि मसल्स और एप सिर्फ लड़कों का काम है तो आपको दोबारा सोचने की जरूरत है क्योंकि 30 वर्षी दीपका चोधरी अच्छे अच्छे लड़कों को इस मामले में पीछे छोड़ देती है दीपका भारत की पहली मैला जिनोंने अमेरिका में नेशनल फिटनेस कंपटिशन में भाग लिया आवर्ड भी जीता नमबर पांच राविता देवी राविता देवी एक बायो कास्मेटिक की स्टूडियो रह चुकी है और मुम्टा देवी के बाद यह दूसरी मैला थी जिनोंने 2014 में मुंबई में हुए वर्ल्ड चेंपियन के बाड़ी बिल्लिंग की कटगरी में पदक भी जीता लेकिन इसके दुर भाग किसे रविता को अपने दोस्तों और राचले लोगों से बुरे और भले कमेंट सुनने को मिलते थे रविता को बहुत दूख होता था जब वो मेडल जीतने के बाद भी लोग काते हैं कि यह एक यह लड़कियों के लिए नहीं है तो आज की वीडियों बस इतना है दोस्तों आप मुझे एक शीच कमेंट करके बताएं यह माईला बाटे विल्लिंग आपको कैसा लगा जरूर दोस्तों कमेंट करके बताना और हाँ दोस्तों वीडियों को लाइक कर देना सेयर कर देना आप चैनल को सब्सक्राइब कर देना क्योंकि आगे भी नई और कमाल कमाल की वीडियों मिलने वाली है आपने हमारे वीडियों को यहां तक देखा इसके लिए आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवादे